हलो गाईज मैं आपकी होश एंदोस प्रियांका आप सभी लोगों का स्वागत करते हूं नेक्स नाइग म्यूस भोश प्रियांका खास प्रोग्राम वारल सच जहांबर हम आप सभी लोगों को बताते हैं भोश प्रियंडस्टी की ऐसी खबरें एसी जानकारियां जो आपके स्टार के साथ जुड़ी हुई होती है लेकिन इन खबरों के पीछे सच्चाई क्या है क्या बाकि में पवंख सारी निरहुआ रितेश राकेश मिश्रा और यह तमाम जो स्टार हैं हमारे उनसे जो खबरे यूट्यूब चैनल पर वाइरल होती है क्या वो खबर पूरी तरीके से सच है क्या उस खबर को सही भं से पेश किया गया है यह सारी जानकारी हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं क्योंकि करियर पर उनकी प्रसना लाइफ पर भी काफी बुरा खरता है फिलाल आज कि इस पारल सर्च के प्रोग्राम में सुरु बात कर देते हैं पवंस सिंग को लिकर कहा जा रहा है पवंस員 की स्थया जो कि बंपर हिट रही थी फिल्म सबसे ज्यदा बोछपिर में कमाई करने वाली पवं की फिल्म बनी उसके बाद अब खबर आई है कि छसे कड़ोड छसे कड़ोड के पार होगा पवंस faith की सत्या टू का बजट लेकिन अभी इस फिल्म को लेकर क्या ये खबर सही है क्या वाकई में सत्या टू जो है वो पवन सिंग की सबसे अब तक की हाइस बजट की फिल्म होगी बिल्कुल जानते हैं रिपोर्ट के जरिये लेकिन उससे पहले आगे बढ़ जाते हैं अगली खबर में हम आपको देवताने वाले हैं जिसमें कहा जा रहा है यूपी और दिल्ली में पवन सिंग ने मचा दाला है धमाल आखे एक बार फड़ से पुरवांचल समझ में आता है कि वहां पर भोश्प्री कही जाती है बोली जाती है वहां की भाशा है मात्र भाशा है इसलि है कि हेसारे लाल यादव को जेहां और उन्हें एक बार फिर से जेल जाना परसकता है की आप सभी को इससे मामला पता होगा आप लोगों को याद होगा कि सानिया मिर्जा के उपर खिसारी लाल यादव ने गाना गाया था जिसकी वज़ाचे उन्हें जेल जाना पड़ा और वो काफी जादा सुर्ख्यों में भी रहें लेकिन एक बार फ़र से उनके उपर ये तलवा लटकती नज़रा रही है लेकिन दोस्तों क्या वाकई में खिसारी लाल यादव के उपर इतनी बड़ी मुसीवत आने वाली है क्या उनके फैंस के लिए ये बुरी ख़वर है मलकुल आपको इपोर्ट के जरिये जरूर मालूम पड़ेगा वही अگली और आकरी वारल ख़वर में हम लेकर आई है जानकारी जो कि हमारे भूच पिंडस्टी के सतर के साथ तो जुड़ी हूई ही लेकिन उसमें कहा जा रहा है कि सबसे जादा जी हाँ जो भूच पिंडस्टी के सतर है उसमें खिसारी लाल यादव और पवंसी इन दोनों के अलावा तीसरा ऐसा स्टार है जिसे बिहार और पुर्वांचर की जो लड़किया है उन पर सबसे ज़ादा उने प्यार करती है यह यूं कहले कि उनकी बहुत बड़ी फैन है और इसमें कहीं न कहीं आकरा लेकर आये जा रहा है कि किसी सबसे ज़ादा लड़किया पसंद करती है इन दोनों स्टार्स के इलावा इन दोनों सुपर स्टार्स के लावा तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं अपने इस रिपोर्ट के जरीए कि इन सभी ख़बरों के पीछे सचाई क्या है देखे हमारी एक खास रिपोर यहां देखा जाए और इन दोनों के अलावा तीसरे स्टार की बात इसमें कही जा रही है तो आपको बता जी जो तीसरा स्टार इसमें गिना जा रहा है वह प्रबूत प्रेमी यादव जिहां जो कि अभी हाली में अपनी फिल्म चना जोर गरम से अपने करियर के शुरवात हो चुकी है और सबसे ज़दा लड़किया इन दोनों के गाने इन दोनों की फिल्मों को पसंद करते हैं तो फिल्हाल तो यह लिस्ट में पवन सिंग और खेसारी लाल यादव का नाम आता ही है लेकिन हाँ यह बात भी बिलकुल सही है कि प्रमोट प्रेमी यादव ने जब भी उनके उपायों के साथ बैक टू बैक कई उने फिल्म में मिल रही है पवन सिंग का देखा जाए तो कहा जा रहा है कि उनकी फिल्म सत्या पार्ट टू होगी इस साल की सबसे ज़दा बज़र की फिल्म जी हाँ आपको बता दे पवन सिंग की एक फिल्म रिलीज हुई थ लेकिन अब कहा ख़बर ऐसी भी आई है कि पवन सिंग की इस फिल्म का सीक्वेंस भी बनने जा रहा है यानि कि सत्या पार्ट टू बनने वाला है जिसकी बज़र के उपर बात आ गई है लेकिन और उसका बज़र छे करोड़ के आस पास बताय जा रहा है लेकिन दोस्तों आ नहीं अभी बताया गया है और कहीं न कहीं देखा जाए तो ख़बर काफी हद तक सही है लेकिन उसे थोड़ा अलग धंग से पेश किया गया है अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या स्क्रिप्ट राइडर तो हमें संप यूपी और दिल्ली में पवन सिंग ने मचाया है धमाल आपको बता दे दोस्तों दरासल में यूपी और दिल्ली में पवन सिंग के धमाल की जो ख़बर बताई जा रही है यह उनकी फिल्म इन साल जो रिलीज हुई है वांटिट के साथ जुड़ी है जी हां इस साल पवन स का भरपूर एक्शन दिखाए गया है और साथ में खबर ऐसी आ रही है कि यूपी और दिल्ली में जब ये फिल्म रिलीज हुई तो वाकई में दर्शकों के तरफ से इस फिल्म को देखने की भारी बीर उमड़ी है और कमाई के मामले में भी दिल्ली और यूपी में इस फिल् कहीं न कहीं देखा जाए तो ये खबर बिल्कुल सही है कि पवन सिंगे फिल्म वांटेड जहां पर भी जिस राज़े में भी रिलीज हुए है वहां पर दर्शकों के तरफ से इस फिल्म को भरपूर प्यार और रिस्पॉंस मिल रहा है और कमाई के मामले में भी जैसा कि प भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर पीटियो एडिटर कैमरा मैं या स्क्रिप्ट राइडर तो हमें संपस्कर खेसारी लाल यादब को जाना पड़ सकता है जेल आपको बता देए इस समय पर खेसारी लाल यादब के देखे जाएं तो उनके शायद सितारे जो है व भी हैं खेसारी लाल यादब और घारगी पंडित के बीच की वाद विवाद खतम भी नहीं हुई थी लेकिन उसके तुरंत बाद एक बार फट से सुधीर सिंग जी हाँ सुधीर सिंग और खेसारी लाल यादब के ओपर खबर आई की ओनके गाने को लेकर कुछ लोगों ने उनके उपर F.I.R. दर्श किया है यानि की अब बैक टू बैक देखा जाए तो खेसारी लाली अदब के उपर कई मुसीविते आई हैं लेकिन इन सबी चीज़ों को दरकिनार करते हुए खेसारी अपने काम में लगे हुए हैं और उनका साफ कहना है कि मैंने कोई गलती नहीं की है तो मुझे सजा नहीं मिल सकती है तो ये जो जेल जाने वाली बात हम कह रहे हैं जो ख़वर सोशल मेडिया पर आ रही है दर असल में इसे हम फिलाल के रिए गलत ही कहेंगे क्योंकि खेसारी लाली आदब की तरफ से कहना है कि उनकी तरफ से कोई गलती नहीं हुई है तो अगर गलती नहीं हुई है तो खेसारी लाली आदब जेल नहीं चाहेंगे और यही वो खबरे होती है यही वो जानकारियां होती है जो उन्हें स्टार बनाती है लेकिन कई बार यह वही खबर यही जानकारे कुछ ऐसी भी रंग डूप ले लेती है जो कई बार स्टार्स के करियर पर भी काफी बुरा असर छोड़ता है फिलाल दोस्तों आज की खास प सब्सक्राइब कीजिए बालाकिन का पट्र नवाइए ताकि लेटेस्ट अब्डेट आप सभी तक पहुशता रहे और ऐसे ही हमारे प्रोग्राम को अपना प्यार देते रहें कमेंट लाइक शेयर करते रहेगा और मुझे दीजिये इजाज़त ममश्क्राइब स्टार्ट यूर कारियर विफ अस है अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिकोर्टर पीटियो एडिटर चैमरामैं या पर स्कृप्राइडर तो हमें इस संपसकर। स्टार्ट यूर कारियर विफ अस झाल झाल